हेलो फ्रेंड, आज की recipe है tisi ka Paratha. तो ये बहुत हेल्दी होता है और आपने सुना होगा तीसी जो है weight loss करने में बहुत हेल्प करता है। तो मैं हूँ श्वेता, स्वागत है आप सभी लोगों का sweta kitchen channel में। तो मेरी रेसिपीज़ अगर आपको पसंद आती हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने सबसे पहले तीसी को भून लेना है और तीसी को इस तरह से देखिए, अभी कलर देख सकते हैं आपका कैसा है तीसी का। और भूनने के बाद ये थोड़ा ब्लैक हो जाएगा, ये देखिए। और जब तीसी हमारा फूटने लगेगा, आप देख सकते हैं ये फूट रहा है हल्का हल्का और इसका कलर भी चेंज हो चुका है, तो उस टाइम में इसको निकाल लेंगे। और ये देखिए मैंने तीसी को भून लिया है, सारा एक कटोरी में ली थी। और भूनने के बाद इसको थोड़ा साफ़ कर ले अगर कुछ कचरा वगैरह है तो। और इसमें तो कचरा नहीं था तो मैंने साफ़ वगैरह करके रखा था पहले से। तो ये देखिए ठंडा हो जाने के बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस ली हूँ। ये देख सकते हैं आप, पूरा दरदरा नहीं करना है, इसको पूरा अच्छा से पाउडर तैयार कर लेना है। और अब इसमें मैं गुड़ मिलाऊंगी और आप चाहे तो इसमें बादाम को भी इसी तरह से भून के पाउडर तैयार करके डाल सकते हैं बादाम का भी, तो वो भी बहुत अच्छा लगता है खाने में, टेस्ट आ जाता है। तो मैंने यहाँ पे बादाम को भून के नहीं डाला है, मैं सिर्फ तीसी को ही गुड़ के साथ मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए तीसी हमारा गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब आटा मैंने यहाँ पे पहले से गूंद लिया था और ये देख सकते हैं आटा को पूरा सॉफ्ट मैंने गूंदा है। और इसका अब लोई तैयार कर लेंगे हम। और मैं बड़ा बड़ा लोई इसका बनाऊंगी, ये देखिए, क्योंकि जब तीसी हम भरेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा फूल जाएगा और अगर छोटा लोई करेंगे तो छोटी-छोटी रोटी बनेगी। तो ये देखिए मैं अच्छे से इस तरह से कटोरी जैसा शेप करके इसमें थोड़ा ज़्यादा करके तीसी और गुड़ का जो मिक्सर तैयार करके रखे हैं उसमें भर लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से मैं इसको दबा दबा के अच्छे से भर लूँगी। और थोड़ा सा बड़ा साइज करने में क्या होगा, पराठा जो है हमारा वो थोड़ा बड़ा बड़ा आकार का बनेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा और फटेगा भी नहीं ज़्यादा। तो ये देखिए मैंने इस तरह से भर लिया है और सारे हो चुके हैं रेडी, सारे मैंने भर लिए हैं। अब इसको बेल लेते हैं। तो आप इसका साइज देख सकते हैं, रोटी की जो लोई बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा मैंने बनाया है। और ये देखिए इस तरह से मैं इसको हल्के हाथों से बेलेंगे और नहीं तो ये ज़्यादा ज़ोर से बेलने से ये फट जाएगा। और ये देखिए जब तक हमारा तीसी हल्का हल्का दिखने लगेगा उस साइज़ का हम बेलेंगे। ये देख सकते हैं तीसी हमारा जो है दिखने लगा हल्का। तो ये देखिए मैंने इसी तरह से दूसरा भी बेल लिया है और इसमें भी देखिए साइज़ भी ये परफेक्ट है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। इस आकार का बेल लेंगे हम सारे। और ये देख सकते हैं मैंने सारा पराठा बेल के रेडी कर लिया है। आप चाहें तो एक एक करके बेल के एक एक करके तवे पर सेकते जाए, पर मैंने पाँच से छः पराठा एक बार बेल लिया है। अब इसको मैं तवे पे सेक रही हूँ। आपके पास नॉन स्टिकी पेन है तो आप उसमें भी सेक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और पराठा में हल्का घी या फिर रिफाइंड ऑयल आप लगा दें, इससे पराठा का जो है टेस्ट और अच्छा हो जाता है और पराठा जो है सूखा सूखा सा नहीं लगता है, सॉफ्ट बनता है। तो ये देखिए मैं इस तरह से इसमें तेल लगा दे रही हूँ और ये देखिए बहुत ही सुंदर सा पराठा हमारा रेडी हो चुका है। और ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा से ये फूल भी रहा है। तो सेम इसी प्रोसेस से मैं सारे पराठे को सेक लूँगी। ये देखिए एक पराठा हमारा रेडी हो चुका है, इसको निकाल लेते हैं और दूसरा पराठा भी इसी तरह से मैं सेकूँगी। और tisi ka Paratha जो है बहुत हेल्दी होता है फ्रेंड, और ये वेट लॉस करने में भी बहुत हेल्प करता है। आपको पता होगा कि तीसी का पाउडर बना के आप सुबह के टाइम गुनगुने पानी के साथ लेने से वेट लॉस बहुत तेज़ी से होता है। तो आप लोग भी tisi ka Paratha या फिर तीसी को पाउडर तैयार करके आप पानी के साथ ले सकते हैं, तो वेट लॉस भी बहुत तेज़ी से हो, होता है, बहुत फ़ायदा भी करता है। तो ये लीजिए हमारा tisi ka Paratha रेडी हो चुका है, तो आप इसको सर्व करिए। और ये देखिए गुड़ जो है हमारा बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। आप इसको तीखा वाला सब्जी के साथ सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगता है। तो recipe आप लोग भी ट्राई करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कैसी लगी recipe. और sweta kitchen पे हर दिन न्यू न्यू recipe मिलेगी आपको, तो न्यू न्यू recipe देखने के लिए sweta kitchen को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करिए ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching, bye bye, take care.